तो ये हमारे पास आ चुकी है Fire Boltt की न्यू रगेड SmartWatch जो कि है Fire Boltt Artillery. इस SmartWatch में काफ़ी स्ट्रॉन्ग क्वालिटी प्रोवाइड की गई है कंपनी की तरफ से, साथ ही साथ यहाँ पे काफ़ी सारे फीचर्स भी आप लोगों को मिल जाने हैं। तो चलते हैं फटाफट बात करते हैं इसी SmartWatch के बारे में और करते हैं इसकी unboxing और देखते हैं क्या क्या है बॉक्स में, कैसी दिखती है SmartWatch, कैसे वर्क करते हैं सेंसर्स, कैसी इसकी कॉलिंग क्वालिटी, सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे हम। पर उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट भी करना चाहूँगा, अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो और ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। बाकी आप लोग बॉक्स को ओपन करो, सबसे पहले मिलता है यूज़र मैनुअल, इसको पढ़ के वॉच को आप लोग ऑपरेट कर सकते हो। और इसी के साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को वन ईयर वारंटी कार्ड और कुछ सब्सक्रिप्शन कार्ड भी देखने को मिल जाते हैं। और ये है वायरलेस चार्जिंग केबल जिसकी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया लग रही है। और ये रही SmartWatch जो कि फुल्ली रगेड लुक के साथ आती है और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी देखने में लगती है SmartWatch. स्ट्रैप भी यहाँ पर आप लोगों को रगेड लुक में ही देखने को मिल जाता है। बाकी डिटेल में आगे बात करते हैं हम। तो बात करते हैं इस वॉच के सेटअप एंड एप्लीकेशन के बारे में। तो आप लोगों को F B active application install करना पड़ेगा वॉच को पेयर करने के लिए। काफ़ी इजी प्रोसेस भी आप लोग खुद भी कर सकते हो। तो यहाँ पर आप लोगों को काफ़ी सारे फंक्शंस देखने को मिल जाते हैं जिसको आप लोग यहाँ से एनेबल डिसेबल कर सकते हो। डिवाइस पे जाने के बाद यहाँ पे आप लोगों को ऐड डिवाइस का ऑप्शन मिल जाता है, जिस पर क्लिक करके आप लोग वॉच को पेयर कर सकते हो। बाकी यहाँ से आप लोग वॉच फेसेस वगैरह चेंज कर सकते हो। अब इस वॉच के बिल्ड एंड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो काफ़ी स्ट्रॉन्ग क्वालिटी देखने में लगती है SmartWatch की। ओवरऑल यहाँ पे आप लोग देख सकते हो काफ़ी हार्ड प्लास्टिक का यूज़ किया गया है। बाकी यहाँ पे स्ट्रैप की बात करें तो इसमें आप लोगों को 22 mm का स्ट्रैप मिल जाता है और स्ट्रैप की क्वालिटी भी काफ़ी सॉलिड देखने में लगती है। इसके अलावा साइड में दो बटन भी प्रोवाइड किए गए हैं। ऊपर वाले बटन को प्रेस करके आप लोग डायरेक्ट मेन मेन्यू में चले जाओगे, जहाँ पे वॉच के सारे फीचर्स शो हो जाते हैं। और नीचे आप लोगों को शॉर्टकट बटन प्रोवाइड किया जाता है, इसको प्रेस करके अभी आप लोग जीपीएस मोड में चले जाओगे। बाकी आप लोग उसको चेंज भी कर सकते हो सेटिंग में जाने के बाद, की डेफिनेशन में जाने के बाद यहाँ से आप लोग चूज़ कर सकते हो कि आप लोगों को शॉर्टकट की में क्या चाहिए। तो आप लोग यहाँ से किसी भी फीचर्स को शॉर्टकट में डाल सकते हो। बाकी बैक साइड की बात करूँ तो यहाँ पर भी पॉलीकार्बोनेट का ही यूज़ किया गया है। इसके अलावा यहाँ पर आप लोगों को स्पीकर एंड माइक भी प्रोवाइड किया जाता है, जिसके थ्रू आप लोग ब्लूटूथ कॉलिंग को यूज़ कर सकते हो। एंड बात करूँ ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी की तो यहाँ पे काफ़ी टॉप नॉच क्वालिटी प्रोवाइड कर रही है कंपनी अंडर 2500। अब बात करेंगे इसके डिस्प्ले के बारे में तो यहाँ पर आप लोगों को 1.5 इंच की राउंड डायल एचडी डिस्प्ले प्रोवाइड की गई है और डिस्प्ले की क्वालिटी नो डाउट काफ़ी ज़बरदस्त है। यहाँ पर आप लोग खुद भी देख सकते हो काफ़ी शार्प और पंची कलर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा इस वॉच में आप लोगों को ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी फीचर्स प्रोवाइड किया गया है, जैसा कि यहाँ पर आप लोग खुद भी देख सकते हो ऑलवेज ब्राइट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बाकी कलर एक्यूरेसी भी काफ़ी बढ़िया देखने में लगती है SmartWatch की। तो इस वॉच को आप लोग आउटडोर इंडोर कहीं पर भी यूज़ कर सकते हो, विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत आपको नहीं आने वाली। सो, इस वॉच का जो सबसे हाईलाइट पॉइंट है वो है इसका गेमिंग मोशन सेंसर। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो वॉच को आप लोग फ़ोन से कनेक्ट करने के बाद ऐप के थ्रू आप लोग यहाँ पे गेम खेल सकते हो और मैंने यहाँ पे गेम को प्ले कर दिया है, अभी आप लोग देख सकते हो।
ये वॉच के थ्रू मोशन यहाँ से कंट्रोल किया जा रहा है, आप लोग यहाँ पे खुद भी देख पा रहे हो। तो इस वॉच में काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर्स देखने को मिल जाता है यार, और यहाँ पे आप लोग इसको खेल के अपना टाइम पास वगैरह भी कर सकते हो। और यहाँ पर इसके अलावा और भी काफ़ी सारे गेम्स हैं जो आप लोग अपने टाइम पास के लिए खेल सकते हो। बाकी कुछ एक्टिविटीज़ भी है, हेल्थ एक्टिविटीज़ भी आप लोग यहाँ से कर सकते हो इसको। तो आप लोग इसको भी जाके चेकआउट कर लेना। एफ बी एक्टिव एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा आप लोगों को ये सारी चीज़ें चेकआउट करने के लिए। बाकी बात करते हैं इस वॉच के यूआई के बारे में और देखते हैं क्या क्या है इस वॉच में फीचर्स। तो अगर आप लोग ऊपर से स्वाइप डाउन करोगे तो यहाँ पे सेटिंग के कुछ शॉर्टकट देखने को मिल जाते हैं। जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो फ़ोन कॉल्स मतलब डायल पैड प्रोवाइड किया गया शॉर्टकट में ही। इसके अलावा find my phone and calls को आप लोग यहाँ से एनेबल डिसेबल कर सकते हो। क्यू आर कोड, ब्राइटनेस जिसको आप लोग यहाँ से अपने चॉइस के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो। बाकी है सेटिंग। इसके अलावा device information and water draining का ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा मेन मेन्यू स्टाइल यहाँ से आप लोग देख सकते हो। फाइव टाइप्स के डिफरेंट डिफरेंट मेन्यू स्टाइल देखने को मिल जाएंगे, तो आप लोग इसको भी अपने चॉइस के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो। एंड एस ओ एस, इसके अलावा सेटिंग की बात करें तो यहाँ पर भी काफ़ी सारे फंक्शंस देखने को मिल जाते हैं। स्क्रीन टाइम जहाँ पर आप लोगों को सिक्सटी सेकेंड्स, इसके अलावा ऑलवेज ब्राइट का भी ऑप्शन प्रोवाइड किया गया। इसके अलावा language, brightness, do not disturb, इसके अलावा brightness, do not disturb and screen lock का भी प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा आप लोगों को। इसके अलावा नोटिफिकेशन एंड मेन्यू स्टाइल आप लोग यहाँ से देख सकते हो, फाइव टाइप्स के मिल जाते हैं। Vibration, ringtone, raise to wake up, time setting की डेफिनेशन मतलब यहाँ से आप लोग शॉर्टकट को सेलेक्ट कर सकते हो। And power off, restore factory about. बाकी आप लोग नीचे स्वाइप अप करो तो नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा राइट से स्वाइप करने पे विजिट के शॉर्टकट देखने को मिल जाते हैं आप लोगों को। और अगर आप लोग लेफ्ट से स्वाइप करोगे तो रिसेंट ऐप देखने को मिल जाएगा। बाकी आप लोग ऊपर वाले बटन को प्रेस करके मेन मेन्यू में चले जाओगे जहाँ पे वॉच के सारे फीचर्स शो हो जाते हैं। तो बात कर लेते हैं इन्हीं फीचर्स के बारे में। सबसे पहले मिलता है steps count, sleep monitor, heart rate, E C G and blood pressure, S P O two, sports mode, जहाँ पर आप लोग को one hundred five sports mode provide किया गया है। डेली लाइफ में जो भी आप लोग यूज़ करते हो सारे स्पोर्ट्स मोड इस वॉच में अवेलेबल हैं। इसके अलावा music control, camera control, weather forecast, phone calls, contacts and voice assistant भी प्रोवाइड किया गया इस वॉच में। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोगों को बेसिक फीचर्स में अलार्म, ब्रीथ मोड एंड मिलता है यहाँ पे आप लोगों को कैलकुलेटर का ऑप्शन, तो आप लोग डेली लाइफ में इसको भी यूज़ कर सकते हो जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होता है। बाकी है timer, stop watch, find my phone, flash light, menu style, messages, female health care. बाकी गेम का भी ऑप्शन मिल जाता है, इसके बारे में आप लोग को आगे बताऊंगा कि कैसे इसको खेल सकते हैं आप लोग। बाकी application, GPS moment and body temperature भी यहाँ से आप लोग चेक कर सकते हो अपना। इसके अलावा क्यूआर कोड एंड सेटिंग के बारे में मैंने आप लोग को ऑलरेडी बता दिया है। तो देख सकते हो आप लोग इस प्राइस सेगमेंट में आप लोगों को काफ़ी सारे फीचर्स भर भर के मिल रहे हैं स्मार्ट वॉच में। ये वॉच आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ अंडर ट्वेंटी फाइव हंड्रेड ही देखने को मिलने वाली है। अब चलते हैं फटाफट एक्यूरेसी भी टेस्ट कर लेते हैं और देखते हैं ये स्मार्ट वॉच हमें हार्ट रेट और एस पी टू में क्या रीडिंग शो करती है। सबसे पहले अपना हार्ट रेट टेस्ट कर लेते हैं और देखते हैं ये स्मार्ट वॉच हमें हार्ट रेट में क्या रीडिंग शो करती है।
सो हार्ट रेट की फाइनल रीडिंग आ चुकी है और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो सिर्फ और सिर्फ एक से दो रीडिंग का ही फ़र्क देखने को मिलता है। अब फटाफट एस पी टू भी टेस्ट कर लेते हैं और देखते हैं यहाँ पे वॉच क्या रीडिंग शो करती है। तो यहाँ पर एस पी टू की भी फाइनल रीडिंग आ चुकी है, सिर्फ और सिर्फ एक रीडिंग का फ़र्क निकल के आया है। बाकी मैं आप लोगों को रिकमेंड यही करूँगा किसी भी स्मार्ट वॉच पे आप लोग रिलाई मत किया करो, सीरियस कंडीशन में मेडिकल इक्विपमेंट का ही यूज़ किया करो। सो, मैंने सारी चीज़ें आप लोग सामने टेस्ट करके दिखा दिया है। अब फटाफट कॉलिंग टेस्ट भी कर लेते हैं और देखते हैं इस स्मार्ट वॉच की कॉलिंग क्वालिटी कितनी बढ़िया है। हेलो।
हेलो।
हाँ ब्रदर, क्या हाल है?
हाँ। बढ़िया भाई, तू बता।
बस बढ़िया। आवाज़ आ रही है मेरी सही?
हाँ बढ़िया आ रही है, क्यों क्या हुआ?
अरे मैं ना वॉच की टेस्टिंग कर रहा था, Fire Boltt की वॉच आई थी मेरे पास, कॉलिंग टेस्ट कर रहा था, तो बिल्कुल क्लियर आवाज़ आ रही है, मतलब ऐसा तो नहीं लग रहा कि बहुत दूर से बात कर रहा हूँ स्पीकर पे या फिर कुछ ज़्यादा अजीब सी आ रही हो?
अच्छा अच्छा अच्छा। नहीं नहीं, बेहतरीन आ रही है आवाज़ तो, जैसी आती है ना वैसी आ रही है।
सो कॉलिंग क्लिप्स आप लोगों ने यहाँ पे देख लिया है, आपको खुद भी आइडिया मिल गया होगा। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आप लोगों को कैसे लगी। बाकी यार मेरे अकॉर्डिंग काफ़ी बढ़िया है स्मार्ट वॉच की कॉलिंग क्वालिटी। अब आते हैं फाइनली कंक्लूजन पे और बात करते हैं क्या आप लोगों को ये रगड स्मार्ट वॉच लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए इस प्राइस सेगमेंट में। सो यार देखो, आप लोगों को ये स्मार्ट वॉच सिर्फ और सिर्फ टू फोर डबल नाइन की देखने को मिल जाएगी अभी जो इसका लॉन्च प्राइस है। और इस प्राइस पॉइंट पे आप लोगों को एक फुल्ली रगड और काफ़ी स्ट्रॉन्ग क्वालिटी की स्मार्ट वॉच मिल रही है। साथ ही साथ यहाँ पे काफ़ी सारे फीचर्स भी मिलते हैं, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था। यहाँ पर आप लोगों को स्क्रीन लॉक, इसके अलावा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, साथ ही साथ यहाँ पे आप लोगों को बीपी मॉनिटर, इसके अलावा फीमेल हेल्थ केयर, और सिर्फ इतना ही नहीं, इसी स्मार्ट वॉच में आप लोग बॉडी टेम्परेचर भी चेक कर सकते हो। बाकी यहाँ पे जो सबसे बड़ा हाईलाइट पॉइंट है स्मार्ट वॉच का, वो है इसका मोशन सेंसर गेमिंग। तो आप लोग टाइम पास के लिए इसको भी यूज़ कर सकते हो, अपने फ़ोन में गेम वगैरह खेल सकते हो उस वॉच के थ्रू। तो यार देख लो, इस प्राइस पॉइंट पे आप लोग को काफ़ी सारी चीज़ें मिल रही हैं स्मार्ट वॉच में। और अगर आप लोग एक रगेड लुक वाली स्मार्ट वॉच देख रहे हो अपने लिए, तो डेफिनेटली ये स्मार्ट वॉच काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड कर रही है अभी। तो जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है। तो बस आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट वीडियो को लाइक कर देना, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब भी कर दो। मैं मिलूंगा आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।